हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है gp classes में। जैसा कि फ्रेंड्स हम पढ़ रहे हैं अपवाह तंत्र, जिसमें हमने आंतरिक अपवाह तंत्र और अरब सागरीय अपवाह तंत्र कंप्लीट कर लिया है। यदि वो वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके सभी वीडियो ज़रूर देखें ताकि आपको अपवाह तंत्र समझ में आ सके। इस वीडियो में हम बाणगंगा नदी के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र का एक भाग है। तो चलिए शुरू करते हैं। बाणगंगा नदी। बाणगंगा नदी का अन्य नाम है अर्जुन की गंगा। देखिए, इसका नाम अर्जुन की गंगा इसलिए है, पौराणिक कथाओं में कहा जाता है कि जब अर्जुन को प्यास लगी थी तब उन्होंने अपने बाण से इस नदी यानी कि पृथ्वी पे बाण मारा था, जिसकी वजह से ये नदी निकली नदी निकली और इसीलिए इसे बाण गंगा और अर्जुन की गंगा कहा जाता है। इसका नाम है रुंडित नदी और ताला नदी। ये यमुना की सहायक नदी है, यानी कि ये उत्तर प्रदेश में जाके यमुना में मिल जाती है। कहाँ पे मिलती है देखते हैं हम। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसका उद्गम स्थल कहाँ पे है। तो ये नदी जो है बैराट की पहाड़ियों से निकलती है। मान लो ये आपके बैराट की पहाड़ियाँ हैं। बैराट की पहाड़ियाँ है कहाँ पे? जयपुर के अंदर। बैराट की पहाड़ियाँ कहाँ पे है? जयपुर में। तो यदि आपको पूछे कि इसका उद्गम स्थल कहाँ पे है, तो उद्गम स्थल है बैराट की पहाड़ियाँ, जयपुर। फिर ये जयपुर से निकलती हुई दौसा में जाती है और फिर ये भरतपुर में जाती है और भरतपुर से आगे ये यमुना में मिल जाती है। इसी डायरेक्शन में ये चलती है। तो यहाँ पे आपके आ गई यमुना नदी, ये हो गई यमुना नदी, यमुना नदी। तो इसका मतलब ये यमुना नदी की सहायक नदी है। और ये यमुना में कहाँ पे मिलती है? तो आगरा में, आगरा उत्तर प्रदेश। अब यहाँ पे ये जयपुर हो गया और जयपुर के अंदर चलती है फिर ये, और फिर ये दौसा में आ जाती है और उसके बाद में ये भरतपुर में आ जाती है। भरतपुर में यहाँ पे एक बांध बना हुआ है और इस बांध का नाम जो है exam में बहुत बार पूछा जाता है। इस बांध का नाम क्या है? अजान बांध।
अजान बांध। और ये अजान बांध है कहाँ पे? दौसा या भरतपुर? तो ये है भरतपुर में। तो यदि आपको ये पूछे कि अजान बांध कौन सी नदी पे बनाया गया है तो आपका आंसर हो जाएगा बाणगंगा नदी। अजान बांध कहाँ पे है? तो ये है भरतपुर में। तो बाणगंगा नदी कौन कौन से जिलों में बहती है? जयपुर, दौसा और भरतपुर। उसके बाद में ये यमुना नदी में मिल जाती है। और यमुना नदी में कहाँ पे मिलती है? ये आगरा में मिलती है। और उद्गम स्थल कहाँ पे है? बैराट की पहाड़ियाँ, जयपुर। बस आपको इतना ही पता होना चाहिए। एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। ये जो जयपुर है यहाँ पे एक सभ्यता है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कौन सी सभ्यता है? बैराट सभ्यता। ये आपको याद रखनी है। तो बैराट सभ्यता है कहाँ पे? जयपुर में। कौन सी नदी पे है? बाणगंगा नदी पे। अब हम इसकी थ्योरी डिस्कस कर लेते हैं। बाणगंगा नदी के किनारे जयपुर में बैराट सभ्यता है, जो कि एक लौह युगीन सभ्यता है। तो बैराट सभ्यता कहाँ पे? जयपुर में, बाणगंगा नदी पे। और ये कैसी सभ्यता है? लौह युगीन सभ्यता है। यहीं पर अशोक का बाबरू शिलालेख, यानी कि ये जो बैराट सभ्यता है यहीं पर अशोक का बाबरू शिलालेख मिला है, एक शंख लिपि मिली है और बौद्ध स्तूप इसी सभ्यता के पास में, इसी नदी के पास में मिले हैं। अजान बांध इसी नदी पर बना है जो कि भरतपुर में है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। ये नदी अंत में यमुना नदी में मिल जाती है, अतः ये बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र का भाग है। तो ये कौन से अपवाह तंत्र का भाग है? बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र। तो यहाँ पे हमने बाणगंगा नदी से संबंधित सभी जानकारी डिस्कस कर ली। यदि फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।